हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कितने? 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि प्रत्येक भर्ती प्रतियोगी परीक्षा में पूछे गए हैं। और दोस्तों 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग 10 एक मिनट लगेंगे आपको ये है जो क्वेश्चन संपूर्ण करने में। तो दोस्तों ये है जो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए। और ये जो किससे संबंधित है? कला संस्कृति से संबंधित है, कला संस्कृति से संबंधित। तो दोस्तों इसमें क्या क्या आने वाला है देखिए, धार्मिक आंदोलन, इस क्वेश्चन में सब मिक्स है। धार्मिक आंदोलन होंगे, लोक देवता होंगे, और क्या होंगे, चित्रकलाएं होंगे और हस्तशिल्प होंगे, कला संस्कृति से संबंधित है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन जरूर दबा दीजिए। <coughs> चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, देवनारायण जी की पूजा किस पेड़ की पत्तियों से होती है? जी हाँ, उत्तर देवे। देवनारायण जी जो कि लोक देवता है, उनकी पूजा है वो किन पत्तियों से होती है? नीम की, पीपल की, बरगद की या फिर खेजड़ी की? तो दोस्तों आपको उत्तर देना है। जी हाँ बिल्कुल जरूर उत्तर देवे। बिल्कुल सही उत्तर है अ ऑप्शन है जो सही है। जिन्होंने ऑप्शन अ चुना है, नीम की पत्तियों द्वारा है जो देवनारायण जी की पूजा होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थानी लोकगीतों में गाए जाने वाले नेतल का भरतार किस लोक देवता से संदर्भ में है? जो लोकगीत गाया जाता है नेतल का भरतार, वो किस लोक देवता के संदर्भ में है, किसके है जो रिलेटेड है, किस लोक देवता के रिलेटेड है? इनमें से हड़बूजी, पाबूजी, रामदेव जी और तेजा जी। देखिए हड़बूजी, पाबूजी और रामदेव जी ये तीनों है जो क्या है, लोक देव जो है पांच पीरों के नाम से जाने जाते हैं, तेजा जी नहीं जाने जाते। अब देखो इसमें से करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? जी हाँ बिल्कुल सही उत्तर है, जिन्होंने सब ऑप्शन चुना बिल्कुल सही है, रामदेव जी है जो बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। राजस्थान के किस लोक देवता के माता पिता का नाम हंसा देवी और लोहट जी था? लो जी बिल्कुल माता पिता का नाम पूछा है इसमें, आपको बताना है। <coughs> बिल्कुल पीपा जी होगा, धन्ना जी होगा या जाम्बो जी होगा या फिर सिद्धनाथ जी होगा। ऑप्शन लिखे सब अपने अपने, बिल्कुल सही उत्तर है। जाम्बो जी के पिता का नाम क्या है? लोहट जी है और माता जी का नाम क्या है? हंसा देवी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चार नंबर क्वेश्चन, रामदेव जी के अवतार की तिथि के रूप में प्रचलित है। अब इनमें से आपको चुनना है। देखिए भाद्रपद शुक्ल द्वितीय को, भाद्रपद शुक्ल तृतीया को, अ और ब दोनों, दोनों तो कैसे होंगे? अब देखिए अ और ब इनमें से दोनों में से आपको उत्तर देना है।
जी हाँ, द्वितीया को, मतलब कि अ है जो सही उत्तर है। क्या है? अ, एक नंबर सही उत्तर है। अब देखिए इसमें इसे क्या कहा जाता है? बाबे की बीज भी कहा जाता है, बाबे की बीज। ठीक है, और इसी दिन है जो मेला भी भरता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और गोगा जी के पुत्र का नाम बताओ भाई, क्या है गोगा जी के पुत्र का नाम? जी हाँ, सबको ध्यान होना चाहिए। हमने जो लेख लोक देवता से संबंधित बिल्कुल अलग से पढ़ा था। तो दोस्तों ऑप्शन सही है, बिल्कुल सही है, केसरिया कुंवर जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। राह के सहचर देवता के रूप में किसे माना जाता है? राह राह के सहचर देवता के रूप में किन्हें माना जाता है? जी बिल्कुल सही उत्तर है, मामा देव को माना जाता है। किसे माना जाता है? मामा देव को। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में छठी शताब्दी में किस देवता की पूजा सर्वाधिक प्रचलित है? महादेव, विष्णु, गणेश और सूर्य। महादेव, विष्णु, गणेश या सूर्य। छठी शताब्दी में किस देवता की पूजा है जो सर्वाधिक प्रचलित है? बिल्कुल सही उत्तर है द, जिन्होंने चुना वो सही उत्तर है, सूर्य। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में आयुर्वेद का जन्मदाता किस लोक लोक देवता को माना जाता है? जिन्होंने पढ़ा वो सही उत्तर करेंगे, बिल्कुल सही उत्तर स है जी। गोगा जी को आयुर्वेद का क्या मानते हैं? लोक देवता या जन्म देवता माने जाते हैं। चलिए, खेजड़ बेरी राय भवानी किस लोक देवी का उपनाम है? लटियाल माता, गेवर माता, जूनी जाल की माता या उष्ट्र वाहिनी देवी, कौन सी? या फिर चामुंडा माता भी कह सकते हैं। अब इसमें आपको सही उत्तर देना है। बिल्कुल सही उत्तर है लटियाल माता। <coughs> लटियाल माता को क्या कहा जाता है? खेजड़ बेरी राय की भवानी कहा जाता है। चलिए आगे, गोगा जी की ओल्ड नामक स्थान पर गोगा जी का प्रसिद्ध मंदिर है। जी हाँ है। यह है जो कहाँ पर स्थित है, किस जिले के अंदर स्थित है? यह स्थान किस जिले के अंदर स्थित है? गोगा जी की ओल्डी के नाम से जो जानी जाती है। जी उत्तर देना है आपको। भरतपुर है, जालोर है, हनुमानगढ़ है या श्री गंगा नगर है? जी हाँ, गोगा जी की ओल्ड जो कहलाती है वो कहाँ पर है? वो जालोर के अंदर है। कहाँ पर? जालोर के अंदर। और गोगा मेड़ी कहाँ पर है? वो है हनुमान के अंदर, हनुमानगढ़ के अंदर। ठीक है, आपको है जो याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बीएसएफ के जवानों की आराध्य देवी कौन है? नारायणी माता, काली माता या लक्ष्मी माता या तनोट माता? जी हाँ, एकमात्र देवी जो कि सेना के जवानों की देवी है। किसकी? सेना के जवानों की देवी।
और क्या नाम है उनका देवी का? वो है तनोट माता या तनोटिया माता भी कह सकते हैं। जो कहाँ पर है? ये है जैसलमेर के अंदर। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, मनसा देवी की चैत्र की लोक देवी, मनसा देवी चैत्र की लोक देवी मानी जाती है। जोधपुर, बीकानेर, शेखावाटी, उदयपुर या जयपुर। मनसा देवी किस क्षेत्र की? आपको यहाँ पर है जो मिसप्रिंट हो गया है, किस क्षेत्र की लिखना है या पढ़ना है। किस क्षेत्र की लोक देवी मानी जाती है? मनसा देवी जो है वो किस क्षेत्र की लोक देवी मानी जाती है? जी हाँ, बिल्कुल सही ऑप्शन है, ब उत्तर चुना जिन्होंने, बिल्कुल सही है। किस संत की प्रसिद्ध रचना का नाम आरिलो है? किस संत की प्रसिद्ध रचना का नाम आरिलो है? बालिंद जी, मावजी, धनाजी या पीपाजी? जी बिल्कुल जल्दी बताएं। जी हाँ, बालिंद जी, जिन्होंने पढ़ा वो उत्तर सही करेंगे। बालिंद जी यहाँ पर सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अपने इष्ट देव को प्रसन्न करने के लिए प्रभातियां व आरोगणा नामक भक्ति गीत किस संप्रदाय के अनुयायी गाते हैं? ये जो भक्ति गीत गाते हैं प्रभातिया और आरोगणा, ये किस संप्रदाय के अनुयायी गाते हैं? सहजो, पीपा, निष्कलंक या मीरा? जल्दी उत्तर देना है आपको जी, जल्दी उत्तर देवे जी, बिल्कुल सही। जिन्होंने ऑप्शन सी चुना वो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रागिनी भैरव एवं राग दीपक किस क्षेत्र की अंश है? रागिनी भैरव एवं राग दीपक किस चित्र की अंश है? ये आ गई चित्रकला, ठीक है। तो दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा? ये हम पहली बार पढ़ रहे हैं आज क्विज के अंदर। चित्रकला का अलग ही वीडियो बनाएंगे अपन, आज है जो हम समक्ष पढ़ रहे हैं, साथ में पढ़ रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर चार पॉइंट लिए हैं, इसमें से बीस क्वेश्चन है, क्या पता इंपॉर्टेंट ये है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो लिए हैं, इनमें से भी एक दो क्वेश्चन आ जाए। चलिए इसमें क्या है, उत्तर क्या है, जल्दी बताएं जी। राणा सांगा, राणा कुंभा, उदय सिंह या फिर राव जोधा। मेवाड़ शैली किस व्यक्ति के प्रति ऋणी है? उससे पहले हमने ये पढ़ा था क्वेश्चन, रागिनी भैरव एवं राग दीपक किस चित्र के अंश है? जी हाँ, सही उत्तर है रागमाला। क्या है? रागमाला, ब उत्तर सही है। चलिए, मेवाड़ शैली की किस व्यक्ति के प्रति ऋणी है? राणा सांगा, राणा कुंभा, उदय सिंह या राव जोधा? बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा?
मेवाड़ शैली की किस व्यक्ति के प्रति ऋणी है? जी बिल्कुल सही उत्तर है राणा कुंभा। ब है जो सही ऑप्शन है। क्या है? ब। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। आकाश को सुनहरे सतों से युक्त बादलों से भरा हुआ किस शैली में दिखाया जाता है? आकाश को सुनहरे छतों से युक्त बादलों से भरा हुआ किस शैली में दिखाया जाता है? बीकानेर, मारवाड़, मेवाड़ या किशनगढ़? बिल्कुल सही उत्तर है अ ऑप्शन सही है। चलिए आगे है, योगासन किस शैली का प्रमुख विषय रहा है? योगासन जो है ये किस शैली का प्रमुख विषय रहा है? ये आपको उत्तर देना है। क्या दोगे उत्तर? जल्दी दो, अपने अपने उत्तर दो। बिल्कुल जिन्होंने स सुना है, अलवर शैली। चलिए आगे बढ़ते हैं। योगासन किस शैली का प्रमुख विषय रहा है? अलवर शैली का रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस शैली को राजस्थानी चित्र शैलियों की जनक शैली कहा जाता है? किस शैली को राजस्थानी चित्र शैलियों की जनक शैली कहा जाता है? जी बिल्कुल सही उत्तर देवे अपना। बिल्कुल मेवाड़ शैली है जो सही उत्तर है। क्या है? मेवाड़ शैली। ऑप्शन सही है। चलिए आगे क्या है, राजस्थान के कलाकार जिन्होंने चित्र प्रदर्शन या आरंभ करने की परंपरा आरंभ की। यहाँ पर है जो करेक्ट उत्तर देना है आपको। राजस्थान के कलाकार जिन्होंने चित्र प्रदर्शनी आरंभ करने की परंपरा आरंभ की वो है चित्र जो कार है वो कौन है? वो है राम गोपाल। स ऑप्शन सही है। कौन सा? स ऑप्शन सही उत्तर है। चलिए दोस्तों आज की क्विज है जो पूरी हुई। आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देवे, बेल बटन दबा दीजिए और अपने दोस्तों से कह जो चैनल को शेयर करें ताकि आ, आप भी देखें, अपने दोस्त भी देखें, इस क्विज का भाग ले सकें। तो दोस्तों नए वीडियो में मिलते हैं, एक और नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। तब तक पढ़ते ये RAJASTHAN CLASSES के साथ। धन्यवाद।